Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार से snacks की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और इस snacks को हम बनाएंगे उबले हुए आलू से और साथ ही हम इसमें bread भी यूज़ करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार सा स्नैक होने वाला है और झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। तो रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू ले लिए हैं और इसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से फोक से ही मैश कर लिया है। आप चाहे तो इनको ग्रेट भी कर सकती हैं या इसको मैशर से अच्छी तरीके से मैश कर लें। बस आलू को इतना मैश करना है कि इसमें कोई भी मोटी गुठली ना रहे। तो मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से मैश कर लिया है और अब हम इसमें कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो मैं यहाँ पर इसमें थोड़ी सी प्याज मिला दूँगी जिसको मैंने बहुत बारीक चॉप कर लिया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दूंगी। अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो आप इसको स्किप कर सकती हैं। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, oregano डाल दिया है, थोड़ा सा chaat masala डाला है, साथ ही थोड़ा सा मैं इसमें साबुत ज़ीरा भी डाल रही हूँ। टेस्ट के अकॉर्डिंग काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और कलर के लिए इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। आप यहाँ पर हल्दी पाउडर भी डाल सकती हैं। थोड़ा सा नींबू का जूस डाल दिया है। नींबू के जूस की जगह आप इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकती हैं। ध्यान रखें कि इसमें मैंने अभी नमक नहीं डाला है, नमक हम बाद में ऐड करेंगे। वो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि नमक हमें इसमें बाद में ऐड क्यों करना है। इसमें आप थोड़ी सी सब्जियां भी डाल सकती हैं। आप गाजर को बारीक ग्रेट करके डाल सकती हैं या शिमला मिर्च को भी बारीक बारीक काट के इसमें मिक्स कर सकती हैं। इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम इसको एक साइड पर रख देंगे और यहाँ पर हम ले लेंगे bread slices. तो मैंने यहाँ पर चार bread slices का यूज़ किया है। इन स्लाइसेस को हम रफली तोड़ के जार में डाल देंगे। तो इन्हें मिक्सी के जार में डाल दें और इनको पीस लें, यानी इनके हमें क्रम्स बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो मैंने सारी bread slices को तोड़ के जार में डाल दिया है और इसको हम अच्छी तरीके से पीस लेंगे। तो ये जो है हमारी ब्रेड क्रम्स बनकर तैयार हो गए हैं। अगर इसमें कोई एक आधा मोटा पीस रह जाता है तो उससे आपकी रेसिपी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब क्या करेंगे कि ये जो आलू वाला मिक्सचर है इसमें हम ये सारे ब्रेड क्रम्स डाल देंगे। अब आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकती हैं, तो इसकी क्वांटिटी देख लें, उसके हिसाब से आप इसमें नमक डाल दें और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से हाथों से मिक्स कर लें। तो यहाँ पर मुझे ब्रेड स्लाइस चार bread slices की ज़रूरत पड़ी है। आपको चार से ज़्यादा bread slices भी लग सकते हैं या कम भी लग सकते हैं, ये आपके आलू पर डिपेंड है कि उसमें कितना मॉइस्चर है। तो इसको मैंने बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और ये हमारा एक डो बनकर तैयार हो गया है।
तो इस डो को हम एक साइड पर रख देंगे और एक फॉयल पेपर ले लेंगे। फॉयल के ऊपर हम अच्छी तरीके से ऑयल लगा देंगे। तो इस पर ऑयल लगाकर आप इसको हाथ से या ब्रश से कैसे भी अच्छी तरीके से फैला लें और इसके ऊपर इस डो को अच्छी तरीके से रख दें। तो इसका मैंने एक गोल पेड़ा जैसा बना लिया है और उसको हम फॉयल पर रख देंगे और ये बाकी के फॉयल से इसको हम कवर कर देंगे। आप चाहे तो दूसरे फॉयल पर ऑयल लगाकर उससे इस डो को अच्छी तरीके से कवर कर दें और इसको हाथों से या तो दबा दबा कर फ्लैट कर लें या आप इसको बेलन से भी इस तरीके से बेल कर फ्लैट कर सकती हैं। तो मैंने इसको बेलन से ही अच्छी तरीके से बेल लिया है और इसको फ्लैट कर लिया है। तो इसको हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं बेलना है, बस इसको थोड़ा सा मोटा ही रखना है। तो मैंने इसको बहुत अच्छी तरीके से बेल लिया है और इसका अब हमने फॉयल हटा दी है। तो देखिए ये बेलकर तैयार है। अब आप इसको या तो कुकी कटर से किसी भी शेप में काट सकती हैं या जैसे मैं इसको स्ट्रिप्स में काट रही हूँ उसी तरीके से आप इसको स्ट्रिप्स में काट लें। आप इसको ट्रायंगल, रेक्टेंगल जिस शेप में भी काटना चाहें वैसे भी काट सकती हैं या कुकी कटर से अगर आप इसको कोई शेप देना चाहती हैं तो वो भी दे सकती हैं। मैंने इसको सिंपल स्ट्रिप्स में ही काटा है और इसको हम फॉयल से हटाकर अलग से एक प्लेट में रख देंगे। तो ये बहुत इजीली निकल आएगा क्योंकि इस फॉयल पर हमने पहले ऑयल लगा दिया था तो ये फॉयल पर चिपकेगा नहीं और बहुत आराम से ये जो स्ट्रिप्स हमने बना कर रखी हैं ये निकल आएंगी। तो देखिए मैंने इन सारी स्ट्रिप्स को एक प्लेट में निकाल लिया है और पैन में मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। यहाँ पर हम इनको शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करेंगे। तो पैन में बहुत थोड़ा सा ऑयल डालें और जब ये ऑयल गर्म हो जाए एक एक करके इन स्ट्रिप्स को आप इसमें डाल दें। तो मैंने ये जो स्ट्रिप्स बनाई थी इनको काट कर थोड़ा सा छोटा कर लिया है और इन सभी को मैं पैन में डाल दूंगी और लो फ्लेम पर इनको पहले हम एक साइड से अच्छी तरीके से फ्राई होने देंगे और जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएंगी तो हम इन सभी को पलट कर दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये Bread fingers एक साइड से फ्राई हो चुकी हैं, इसको मैंने पलट दिया है। पलट कर दूसरी साइड से भी इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे और जब ये दोनों साइड से अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी तो उसको निकाल लेंगे और जो बची हुई फिंगर्स हैं उसको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। अब हम इनको सर्व करेंगे तो उसके लिए मैंने इसको एक प्लेटर में रख दिया है। ऊपर से मैं इसके मेयोनीज लगा दूंगी और थोड़ा सा टमाटो केचप लगा दूंगी, जिससे ये देखने में भी खूबसूरत लगेगा और खाने में भी इसमें एक मज़ेदार सा टेस्ट आएगा। तो खाने को जितना खूबसूरती से प्रेजेंट किया जाए खाने में वो उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये आपकी चॉइस है कि आप इसको किस तरीके से रिप्रेजेंट करना चाहती हैं। तो आप भी ये सिंपल सी रेसिपी बनाइए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए और अगर आपको ये रेसिपी बनाने के बाद पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ रेसिपी को ज़रूर शेयर करें और अगर आप इसी तरह की और मज़ेदार रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।